Hello friends, welcome to my YouTube channel on Study Point. आज मैं बात करने जा रहा हूँ सोर्स ऑफ income के बारे में, ठीक है। मेजॉरिटी हमारे पास जो सोर्स ऑफ income होते हैं वो दो तरह के सोर्स ऑफ income होते हैं। एक होता है एक्टिव इनकम, दूसरा होता है passive income. अगर हम एक्टिव इनकम की बात करें तो एक्टिव इनकम क्या होती है, जो रोज़मर्रा में हम जॉब करते हैं या फिर डायरेक्टली वे में हम कहीं ना कहीं उस वर्क से जुड़े होते हैं, तो वो एक्टिव इनकम कहलाती है। यानी कि the money will come until you work individually, ठीक है। मतलब कि जब तक आप इंडिविजुअली आप उस वर्क से जुड़े हो या फिर जॉब कर रहे हो तब तक आपके पास मनी आएगा, ठीक है। उसमें फिर आपका जॉब हो सकता है। वर्क वेयर you involve, ठीक है, आप डायरेक्टली किसी वर्क में इन्वॉल्व हो, वो आपका एक्टिव इनकम है, सोर्स है, ठीक है। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, आपने कोई ऐसा बिजनेस खोल रखा है या फिर ऐसी कोई शॉप ओपन कर रखी है छोटी मोटी वगैरह, ठीक है, जिसमें आप सेल्फ मतलब उसमें इन्वॉल्व होना पड़ता है आपको मनी अर्न करने के लिए। नो टाइम फ्रीडम, यहाँ पर क्या होता है आपके पास एक्टिव इनकम में, ठीक है, आपके पास मानते पैसा आ जाता है बट टाइम फ्रीडम नहीं होती, ठीक है। टाइम फ्रीडम आपको कहीं जाना है या फिर कुछ आपको प्लानिंग करनी है तो आपके पास टाइम फ्रीडम नहीं होती। सबसे बड़ी इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, अनसर्टेनिटी होती है, ठीक है, कि सपोज that आप जॉब कर रहे हो, कल को आपकी जॉब रहे ना रहे, ठीक है, और या फिर कोई बिज़नेस है जो आपका कल मतलब कुछ भी बिज़नेस में हो सकता है, ठीक है, लॉसेस वगैरह। तो इसमें एक अनसर्टेनिटी ये रहती है कि आप उसमें एक तो खुद भी इन्वॉल्व हो, दूसरी चीज़ अनसर्टेनिटी है, तो यानी कि अगर आपके साथ कुछ मान लीजिए कुछ इंसिडेंट हो जाता है या फिर कुछ भी हो जाता है, तो आप जब तक जुड़े हो तब तक आपके पास वो मनी आ रहा है, ठीक है। आप मान लीजिए आप वर्क नहीं कर पाते हो कुछ सालों बाद, तो वो मनी आपका फिर नहीं आएगा, एक्टिव इनकम ही होगी। दूसरा सोर्स जो होता है वो passive income होता है। passive income क्या होता है, जिसमें हम डायरेक्टली ना जुड़कर इनडायरेक्टली वे में, या फिर हम काम ना करें लेकिन हम इनडायरेक्टली उस वे में जुड़े हों या उस वर्क से जुड़े हों, तो उसमें हमें मनी आता रहता है। Suppose that the money will come without involving yourself, यानी हम अपने आप को इन्वॉल्व किए हुए बिना वहाँ से मनी अर्न कर सकते हैं। रेंटेड अ हाउस बिल्डिंग, इसमें एग्जांपल के तौर पे ले सकते हैं, जैसे कि आपने कोई बिल्डिंग बनवा दिया, कोई आपने हाउस बनवा दिया, ठीक है, उसको आपने रेंट पे दे दिया, ठीक है, तो अब वो क्या हो गया, एक फिक्स सोर्स ऑफ income हो गया। आप उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं हो, ठीक है, डायरेक्टली आपका वो एक रेंटेड रेंट आ रहा है, ठीक है, उसमें आपको इंडिविजुअली इन्वॉल्व नहीं होना पड़ रहा है। फिर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, आपने मान लीजिए अपने अकाउंट में सेविंग कर रखी हुई है, या फिर आपने एफडी कर रखी हुई है, या फिर आपने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, या फिर आपने मान लीजिए स्टॉक मार्केट में ना इन्वेस्ट करके आपने को किसी मान लीजिए बड़ी कंपनी में आप एज अ शेयर पार्टनर हो या फिर आप कह सकते हैं कि आप लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, ये सारी चीज़ें आपकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या होता है, ये भी आपका एक passive income होता है, ठीक है। इसमें आपने आपको कुछ भी मतलब एक्टिवली आपको यहाँ पर एक्टिव नहीं होना है, ठीक है। ये आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, उस पर आपको रिटर्न आएगा, ये डेफिनेट है। कमीशन बाय रेफरेंस कोई चीज़ है, suppose that as a reseller जब हम वर्क करते हैं, ठीक है, तो हमने बता दिया कि भाई इनके यहाँ चले जाओ, इनके यहाँ आपको ये सामान मिल जाएगा या इनकी शॉप पर आपको ये मिल जाएगा, आपको कितना सामान चाहिए बता दीजिए, मेरा नाम बताएंगे तो आपको इतना डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये एज अ रीसेलर आप वर्क करते हैं, यानी रेफरेंस के बिहाफ पे आप किसी को कस्टमर दे सकते हैं, उसके बिहाफ पे आपको कुछ सोर्स अर्निंग मिल जाएगी। उसके बाद बात करने अर्निंग फ्रॉम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स। आजकल आप देख ही रहे हो कि जैसे जैसे लोग ऑफलाइन मोड से ऑनलाइन मोड में शिफ्ट हो रहे हैं, तो क्या हो रहा है कि उन्होंने मान लीजिए कोई बुक लिख दी या फिर उन्होंने कोई वीडियो बना दिया या फिर आपने उन्होंने कोई एप्लीकेशन वेबसाइट बना दी, उसके थ्रू जो भी बिज़नेस आ रहा है उसमें उनको डायरेक्टली तो वर्क नहीं करना पड़ रहा है, उन्होंने एक बार उसमें टाइम अपना दिया, ठीक है, और टाइम का इन्वेस्टमेंट किया या फिर अपना कैपिटल का इन्वेस्टमेंट किया, वन टाइम किया, बट कहीं ना कहीं वहाँ पर डायरेक्टली उनको इन्वॉल्वमेंट नहीं है। अगर कल को उनके हाथ पैर नहीं भी चलते हैं तो वो एक सोर्स ऑफ income है उनका जो कहीं ना कहीं बना रहेगा, ठीक है। Third party between buyer and seller, यहाँ पे मैं एक बात कर ही चुका हूँ। Third party between buyer and seller में एक आप एफिलिएट मार्केटिंग की बात ले सकते हैं या फिर आप एज अ कमीशन जो आ, मतलब थर्ड पार्टी के लोग होते हैं उनकी बात ले सकते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं, मतलब बायर और सेलर को मिलाते हैं। मान लो मुझे कोई सपोज दैट कुछ लैंड वगैरह ख़रीदनी है, ठीक है, या फिर किसी और को ख़रीदनी मान लीजिए, तो मैं क्या करूँगा, मैं जो लैंड बेच रहा है, जो ख़रीदना चाहता है, दोनों से कांटेक्ट करूँगा, ठीक है, बायर से कांटेक्ट करूँगा या फिर सेलर से कांटेक्ट करूँगा कि मुझे इतना परसेंट कमीशन चाहिए, जो भी बाय बाय करने में या सेल करने का जो भी अमाउंट होगा उसका इतना परसेंट चाहिए। तो ये हो गया एक बायर एंड सेलर, ठीक है। इसमें आपको कुछ एक्टिवली वर्क नहीं करना पड़ा, जस्ट आपको दो लोगों को कहीं ना कहीं मिलाना पड़ा, ठीक है। तो इस चीज़ से आपकी भी अर्निंग हो गई। नो रिस्क अनसर्टेनिटी, यहाँ पर क्या होता है, कोई भी रिस्क और अनसर्टेनिटी नहीं होती है, ठीक है। तो ये आपको passive income काफ़ी ज़रूरी होती है, ठीक है। आपको एक्टिव इनकम है तो उसके साथ साथ आपको एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ income जिसको बोलते हैं या प्लान बी बोलते हैं कि आपको एक passive income ज़रूर रखनी चाहिए, क्योंकि एक्टिव इनकम के साथ अनसर्टेनिटी बहुत है। आपने देखा कि कोविड आ गया या फिर आपने देखा कि इन्फ्लेशन बहुत तेज़ी से आजकल बढ़ रहा है, ठीक है, यानी कि इन्फ्लेशन बढ़ने के पर आपका जो एक्टिव इनकम है वो बहुत धीरे धीरे कहीं ना कहीं बढ़ रही है। तो एक passive income सोर्स ऑफ आपको रखना चाहिए, सो दैट आप कल आप जैसे जैसे आपकी एज बढ़ रही है वैसे आप वैसे आप एक्टिवली थोड़ा सा मतलब उतना एक्टिव नहीं रह जाएंगे, तो आपको passive income रखना चाहिए। अब मैं एक बात करूं कि मान लीजिए अगर कोई passive income स्टार्ट करना चाहता है बट उसे एबीसी नॉलेज नहीं है कैसे स्टार्ट करना है, तो आप देखिए सिंपली आजकल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते हो तो आप Facebook Instagram वगैरह यूज़ कर रहे हो, तो मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप तुरंत कमाने लगोगे, बट आप मैं उन बच्चों को के लिए या फिर वो बच्चे जो अभी उस इंटरमीडिएट या बैचलर्स में हैं या फिर अभी पढ़ाई कर रहे हैं, तो वो ये तो कर ही सकते हैं कि किसी का भी बिज़नेस जो ऑफलाइन मोड में है वो ये Facebook पेज पे एक पेज क्रिएट कर सकते हैं या Instagram पे एक पेज क्रिएट कर सकते हैं या फिर उनकी ब्रांडिंग कर सकते हैं और उनसे कह सकते हैं कि मैं आपका फ्री में करूँगा, ठीक है, आपका जो भी ब्रांडिंग या प्रमोशन होगा फ्री में करूँगा। जैसे ही आपको कुछ हम मेरे मार्केटिंग से अगर आपको कुछ ऐसे कस्टमर्स आते हैं, ठीक है, या फिर ऐसे आपको कुछ आता है तो फिर आप उसके बाद हमसे टाई अप कर सकते हो। आप जो भी हमारे पेड प्लान्स हैं, आप ऐसे ऐसे करके आप एक मतलब खुद का एक सोर्स ऑफ इनकम क्रिएट कर सकते हो। जैसे आप Facebook इनकम सॉरी जैसे आप Facebook या Instagram पे स्क्रॉल कर रहे हो तो ऐसे आप आईडी की जगह आप पेज बना सकते हो, पेजेस से आप ग्रो कर सकते हो, ठीक है। तो आप किसी का भी बिज़नेस अगर आप बढ़ाओगे तो ऐसा तो है नहीं कि वो आपको कुछ बिज़नेस बढ़ाने के बदले में आपको कुछ देगा नहीं, ठीक है। अगर उसका बिज़नेस सपोज दैट ग्रो कर रहा है तो वो समझेगा कि हाँ आपकी वजह से ग्रो कर रहा है, तो डेफिनेटली आपको वो कुछ ना कुछ उसमें से कुछ शेयर्स या फिर आपको कुछ ना कुछ ज़रूर आपको कमीशन वगैरह देना चाहेगा। आज के लिए इतना ही, बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलूँगा, तब तक के लिए धन्यवाद।